हाफमें कोडिंग हाफमें कोडिंग जो हम यूज करते हैं वह बेसिक लिए source code के लिए होता है तो हम देखते हैं कि यहां गर हमारे पास कोई प्रॉबबिर्टी गिवेन है तो उसको हम हम कैसे चेंज करेंगे और उसका कोड़ वर्ड कैसे बनाएंगे हम आप आप आज इंग्जांपल गवेन है तो यहां पर हम सबसे पहले लिखते हैं सिंबल स्नॉट स्वन स्टू स्ट्री और स्फॉर जो प्रॉबिटी हमें गवेन है वो है हमारी 0.4 0.2 0.2 0.1 और 0.1 जो भी प्रॉबिटी गवेन है उसको हम डिक्रीजिंग और्डर में लिख लेते हैं सबसे पहला स्टेप हमारा हमन कोडिंग का यह है इसके बाद हम क्या करते हैं दूसरा स्टेप जो है कि जो हमाई जो लोवेस्ट प्रॉबिल्टी होती है सबसे नीचे जो हमाई प्रॉबिल्टी आई है तो उनको हम नंबर दे देते हैं 0 और 1 इसको हमने 0 दे दिया और इसको हमने 1 दे दिया इसके बाद आता है स्टेज 2 इस स्टेज 2 में क्या करते हैं कि जो यह प्रॉबिल्टी हमारी आई है इनको हम एड करेंगे तो 0.1 प्लस 0.1 होता है हमारा 0.2 अभी जो प्रॉबिल्टी है इसको हम जितना ऊपर हो सकता है प्लेस करेंगे तो लेकिन यहां जो सबसे हाइस्ट है वो 0.4 है उसके बाद 0.2 तो 0.4 तो आज़ेगी यह आगे हमारी 0.4 इन दोन को मिलाकी जो हमारी बनी 0.2 प्रॉबिल्टी इसको हम यहां पर प्लेस कर देंगे क्योंकि यह भी 0.2 है यह भी 0.2 तो यह हमारा टॉप मोस पोजिशन जो इसकी पॉसिबल टॉप मोस पोजिशन होगी वह ही हो जाएगी इसके बाद हमारी जो प्रॉबिल्टी बची है 0.2 उसको हम नीचे रख देंगे इसको भी हम नीचे प्लेस कर देंगे अब हमारे पास जो बॉट्म 2 हो गई है वह हमारे पास यह बॉट्म 2 इसको हम कह देंगे 0 और इसको हम कह देंगे 1 अब जो हमारे पास प्रॉबिल्टी होगी वह कितनी होगी 0.2 प्लस 0.2 is equal to 0.4 तो इसको हम आजाकर रख देंगे स्टेज 3 आजाती है हमारे आपर स्टेज 3 इस ट्रेज 3 में हम इसको सबसे उपर यागर रख देंगे 0.4 क्योंकि जो हाइस्ट है वो हमारी 0.4 है यह भी 0.4 है तो इसकी टॉप्मोस्ट पॉसुब्स बनती है पॉसिबिल जो बनती है टॉपमोस्ट वह सबसे उपर जाएगी फिर यह जो हमारा 0.4 बचा इसको हम नीचे करतेंगे यह आ गया हमारी 0.4 और यह आ गया हमारी 0.2 अब जो हमारे पास सबसे नीचे बची है वो बची है हमारे पास 0.4 और 0.2 अब 0.4 प्लस 0.2 को हम एड़ करते हैं तो यह बनता है हमारा 0.6 तो जाहिर से बात है इसकी टॉप मोस्ट पॉसिबल पोजिशन हमारी हो जाएगी 0.6 यह आगे हमारा स्टेज 3 और यह 0.4 है हमारा यहां पर आ जाएगा अब यह जो बना हमारा यह हमारा 0 और यह 1 है तो यह हमारे सिंबल थे जिनको हमने डिक्रीजिंग प्रॉबिल्टी में अरेंज कर दिया था इसको हम रिडियूस करते रहे बॉटम वाले को हम जिरो बन देते रहे और जो इनको एड़ किया उसको हम टॉप मोस्ट पोजिशन पर जो हमारे पास अवेलेबल हो डिक्रीजिंग ओडर में उसमें अरेंज करते रहे तो इस तरीके से हमारा धीरे धीरे जो है वो जीरो और वन अब हम देखते हैं कि जो हमारा कोड़ वर्ड हो कैसा आएगा तो सबसे पहले हमारा सिंबल है स्नॉट उसकी प्रॉबिल्टी हमारी 0.4 तो 0.4 का जब हम कोड़ वर्ड जेनेट करेंगे हैं हफ्मन कोडिंग के तरू तो देखते हैं 0.4 यहां पर है इसको हमने जब pass on किया तो यहां पर आया तो यहां पर ऊपर जो वैलु आएगी वो 0 आएगी हम बनाएगे तो पहले क्या है हमारा 0 आया उसके बाद हमने इसको उपर प्लेस किया, यहाँ कोई वैल्यू नहीं है, फिर इसको नीचे लेकर गए, तो यहाँ पर हमारी वैल्यू आई 1, इसी तरीके से यह वाला जो 0.2 है नीचे वाला, यह देखिए, सिंबल एस्टू, कि जो प्रॉबैबल डिये 0.2, इसको सबसे पहले हमने दिया, 1, उसके बाद यह उपर गया, यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं, फिर नीचे आया, इसके वैल्यू 1, इसे तरीके से सिंबल 3, जिसके प्रॉबैल डिये 0, 1, सबसे पहले उसको हमने दिया, 0, उ इस तरीए symbol 4 probability 0.1 इसका जो symbol है पहले जो दिया हमने 1 symbol दिया उसके बाद इसको यहां प्लेस किया second position भी जहां पर कोई value नहीं फिर यहां 0.2 यहां पर 1 फिसको पर प्लेस किया तो यहां गया हमारा 0 तो यह हफ्मान coding से इस example का हमारा code जनेट हो गया जो हमारा symbol S0 है जिसकी probability 0.4 है उसको मैंसे represent करेंगे S1 with probability 0.2 101 10 सॉरी S2 का 0.2 11 S3 0.1 010 S4 का 0.1 probability और code word है हमारा 011 यह हमारी हफ्मान Coding Thank you